मेरा सवाल है कि भारत एक युवा देश है और आज हम जिन समस्याओं का सामना कर रहे हैं, उनमें से एक सबसे बड़ी समस्या सेहत में गड़बड़ी की है, जिससे ये युवा देश जूझ रहा है। लाइफ़स्टाईल से जुड़ी बीमारियाँ दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं और असल में इससे देश की प्रोडक्टिविटी पर असर पड़ेगा। तो मेरा आपसे सवाल ये है कि आध्यात्मिकता के ज़रिए और आपके अनुसार आने वाले समय में हम स्ट्रेस को मैनेज करने के लिए और इन लाइफ़स्टाईल से जुड़ी बीमारियों और मुद्दों को मैनेज करने के लिए क्या कर सकते हैं, क्योंकि इसके लिए हम खुद को सबसे कम समय देते हैं। धन्यवाद।
Uh, I would like to correct the question, we are not an young nation, we are the
मैं आपके सवाल को ठीक करना चाहूँगा। हम एक युवा देश नहीं हैं, हम इस धरती पर सबसे पुराना देश हैं।
Okay? Because if you're only
अगर आप भारत को सिर्फ़ संविधान या राजनैतिक ढांचे की नज़र से देख रहे हैं तो हाँ, हम एक युवा देश हैं।
but even ten thousand years ago, people outside this country, though inside the country we had over two hundred political
लेकिन आज से दस हज़ार साल पहले भी बाहर के लोग, हालाँकि देश के भीतर यहाँ पर 200 से भी ज़्यादा राजनैतिक इकाइयाँ थी, बाहर के लोग पूरे देश को हिंदुस्तान या भारत कहते थे।
people from outside called the entire nation Hindustan or Bharat or whatever. People recognize both inside and outside, this is one nation, though it was ruled by many political heads.
बाहर के लोग और भीतर के भी इसे एक देश मानते थे। हालाँकि यहाँ पर कई राजाओं या व्यवस्थाओं का शासन चलता था।
Because
हम एक देश बने अपने राजाओं के कारण नहीं या किसी संविधान के कारण नहीं। हम एक देश इसलिए बने क्योंकि हमने कभी किसी चीज़ पर विश्वास नहीं किया। हम हमेशा से जिज्ञासु रहे हैं। हमने हमेशा जीवन के बारे में सोचा है, सत्य को जानने की कोशिश की है। हर पीढ़ी को खोजना होता है कि मेरे जीवन का सत्य क्या है। ठीक है, कृष्णा बता चुके हैं। हो सकता है कि उन्होंने जो कहा वो उनके लिए सच हो। हम उनका आदर करते हैं। लेकिन हमें खुद के लिए खोजना होगा कि हमारे जीवन के लिए सत्य की प्रकृति क्या है। इस देश ने हमें ये आज़ादी दी है। तो हम जिज्ञासा की डोर से एक सूत्र में बंधे थे, विश्वास की डोर से नहीं। ज़्यादातर देश समानता के आधार पर बनते हैं। हमें उस औसत दर्जे का नहीं होना पड़ा कि एक होने के लिए हम सबको एक सा होना होगा। हर कोई अलग हो सकता है। एक ही परिवार में पाँच लोग पाँच अलग भगवानों की पूजा करते हैं। हमें कोई दिक्कत नहीं होती। तो ये एक अनोखा देश है। इसके इस चरित्र को नष्ट नहीं किया जाना चाहिए कि हर कोई जैसा वो चाहे वैसा हो सकता है और उसके बावजूद हम एक देश हैं।
This nation has existed for the longest time simply because of this kind of rigidity within itself.
ये देश सबसे लंबे समय तक बना रहा है, क्योंकि इसके भीतर कट्टरता नहीं है। अब हम ठोस सीमाएँ बनाने की कोशिश कर रहे हैं।
Now we are trying to rigid lines, if you do that, it won't last long.
अगर ऐसा हुआ तो ये लंबे समय तक नहीं चलेगा। ये जान लेना बहुत ज़रूरी है।
About health, we've always known how to be healthy.
सेहत के बारे में, हमें हमेशा से पता रहा है कि सेहतमंद कैसे रहना है।
If you believe for this one point two billion people, you are going to create care like United States has,
अगर आपको लगता है कि इन सवा सौ करोड़ लोगों के लिए आप अमेरिका जैसा हेल्थ केयर सिस्टम बना सकते हैं तो आप नहीं जानते कि आप क्या बात कर रहे हैं। आपने इस देश को बिल्कुल नहीं देखा है और न ही आपने अमेरिका को देखा है, न ही आपने अमेरिका में मौजूद सिस्टम को देखा है। मुझे लगता है कि मौजूदा सरकार ने एक महत्वपूर्ण काम किया है आयुष मंत्रालय बनाकर। अभी इसके पास पर्याप्त फंड नहीं है, लेकिन जब इसके पास जरूरी फंड होंगे और अगर हम इसे ठीक से चला सकें, क्योंकि आयुष का पहला पायलट प्रोजेक्ट ईशा फाउंडेशन ने चलाया था करीब आठ साल पहले तमिलनाडु के नमक्कल जिले में। इसने उस जिले में बहुत अच्छे नतीजे दिए। इसमें ग्रामीण इलाकों में लोगों को बस ये सिखाया गया था कि कैसे स्वस्थ रहा जाए और हमने सैकड़ों हर्बल बगीचे लगाए जिनकी मदद से लोगों को सिखाया गया। इन बगीचों को सार्वजनिक जगहों पर लगाया गया ताकि लोग उन जड़ी बूटियों को इस्तेमाल कर सकें रोजमर्रा की बीमारियों के लिए। अगर कोई गंभीर बीमारी होती है तो वो अस्पताल जा सकते हैं। बस एक या दो पीढ़ी पहले जब आपकी दादी जिंदा थी, अगर किसी बच्चे को पेट में दर्द होता था तो कोई डॉक्टर के पास नहीं जाता था। बच्चे को हल्का बुखार होने पर कोई डॉक्टर के पास नहीं जाता था। वो जानते थे कि क्या करना है। आजकल हर बात के लिए आप डॉक्टर के पास जाते हैं क्योंकि ये एक इंडस्ट्री बन गई है। ये सेहत का व्यापार नहीं है, दवाइयों का है।
Okay? It is a…
ये दवाइयों के उद्योग को बढ़ावा देने के लिए है। मैं दवाइयों के खिलाफ नहीं हूँ। दवाइयों को लेने का मतलब है कि आप अपने सिस्टम पर रासायनिक बमबारी कर रहे हैं।
It's chemical bombing.
जब बीमारी वाकई बड़ी हो और ये जरूरी हो तो हमें करना होगा, लेकिन अगर हम ये हर दिन करते हैं तो आज हम जानते हैं कि हम सिस्टम को किस तरह का नुकसान पहुँचा रहे हैं। अगर आप इस देश को सेहतमंद बनाना चाहते हैं तो आपको प्राचीन पद्धतियों को वापस लाना होगा। सभी स्तरों पर योग को लाना होगा। इस अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर हम योग को भारत के दस हजार स्कूलों में ले जा रहे हैं। इसे छोटी उम्र में ही शुरू करना होगा। आपकी सेहत आपकी जिम्मेदारी होनी चाहिए, आपके डॉक्टर की नहीं, है ना? स्वस्थ रहना यह आपका काम है या किसी दूसरे का काम है? क्या यह सरकार का काम है कि वो आपको स्वस्थ रखे? नहीं, ये मेरा काम है कि मैं खुद को स्वस्थ रखूं। मुझे क्या खाना चाहिए, कैसे रहना चाहिए, कैसे बैठना चाहिए, कैसे सांस लेनी चाहिए, खुद के साथ क्या करना चाहिए, ये ऐसी चीजें हैं जिनकी चिंता मुझे करनी होगी।